लो सुनो, केट शोमपन्दी लिखी कहाणी, पश्तावा, अंग्रेजी कहाणी रिग्रेट तो इसदा पंजाब भी उनवाद कीताए, चर्न गिलने ममजेल ओरली चंगे तकडे जुस्से दी मालकन सी, सुन्या गलना, पूरे वाल जो हुन तॉले हो रहे सान, ते द्रिड निगा, ओ मर्दाना हैट पैन के खेतनाच कुम मन जान दी, जदो कदे ठांट हुन दी, ता नीला फोजी ओबर कोट पैन दी, ते कदे कदे टाप बूट मी पैन लेंदी, ममजेल ने कदे व्यास बंदी नई सी सोच्या, ते नाही उसनु कदे किसे नल मुहब्बत होई सी, वी साल दी उमर चे एक रिष्टा आया सी, जिसनु उसने तुर्त ठुकरा देता सी, हुन पंजा साल दी हो चल्ली सी, पर कदे इस गाल्दा पश्तावा न गामा ते खच्राँ दी एक जोडी, ते बास दा शिकार कानली एक बंदूग सी, उसदा तारम्युस दी जिंदिगी दाक एम हिस्सा सी, एक स्वेर दी गाल्या, ममजेल ख्यालना चे डुब्बी, ताकां ते हाथ राख डूडी वेच खडी सी, कि उसने निक्के बच्चान अपने वाला उन्दे देख्या, जिमें उसमान तो टापके होना, उन्ना दा अचान के इस्तरा भिन बलाया उना, बहुत हरान कुन सी, उस्ती गवांडन उडायल दे बच्चे साना, कोई पांज मिंट दे बाद एक जवान औरत बच्चा ना लाई, उसने गोद वेचे खो रहा सी, ते अथ्रूआ ते विशोड़े दी शिद्धतकार्न उत्रया होया सी, गवांडी जिले तो उसनू बलावा आया सी, कि उस दी मादी बिमारी खतरनाक रूप लाया चुकी है, उस दा पती टेकसास वे चरेंदा सी, उडायल नू ता ए दूरी लखा मील दी लाग जेकर मेरे कोल कोई वी हो रास्ता होंदा, ता मैंना बच्चानू तो डेकोल उक्काना शाड़ दी, इन्ना नू काब्बो करके रखना, ते कोई टे लेना देना, मैं बच्चान करके बड़ी परेशाना, लोण मी कार नहीं, हो साकदा है, कि मेरी माविचारी उस देहों तक जिन्दा ही ना रहे, इसे कारण उडायलनू मौक्के ते अपने परवारनू शद के जान्दा दुख दाई फैंसला लेना प्यासी, उडायलने अपने टबबर्दे स्टोले नू लंबे ते निमेकार दी पोर्च वेच, शांदी तंग पंगती वेच अलवदा केहा, पुरा जरी वेच एमें अवारा इदर उदर को मदा रहा, फुलान्दी खुशगवार में अक फैली होई सी, ते कपादे खिरदे होई खेतां वीचो हापशियां दे ठाक के बलांद हो रहे सान्द, ममजेल खडी बच्चयां बारे सोच रही सी, उसने सवालिया निगा नाल मरसली देख्या जो गोल मोटोल एडोली दे बोज दी मारी लड़ खडा के जार रही सी, इसी तरह उने मरसलेट वाल निगाह मारी जो अपने खामोश अजवा नाल ते मोन दे दुख नाल एकमिक हो रही सी, सोच विचार देनना पलावेचे ममजेल खुद नू संभाट रही सी, त अपना फार्द दा कान लई, कुछ ना कुछ सोच रही सी, ते उसने बच्चानू खाना खिलोना शुरू किता, जेकर ममजेल दियां जिम्मेवारियां इत्थों शुरू होके इत्थे ही खातम हो जान दियां, तो बड़ी असानी नाल ने जेट साकती सी, क्योंकि उस दा पर ते ना ही उसने इसलिए कोई त्यारी कीती सी, मुटले कुछ दिना वेचताओ उड़ायल दे बच्चानू सामपन्च पूर्ण पातन लायक साबत होई, ममजेल नू पलांके में पता हो साथ दा सी, के जे मरसलेट नू उच्ची ते हाक मानना लेदे वेच्च कोई गल कही ज जान्दी सी, ता हमेशा रोन लाग जान्दी सी, उसनू टिमोन दे फुल्लां प्रती प्यार दी उस वक्त जानकारी होई, जदो गारदेनिया ते चंबेली दे सारे पसांदी दा फूल तोडले आया, जिमें उसने फुल्लां दी जैवक परनाली, ते रचना दा अलोच नात में कैदे अनकार ना होवे, ममजेल, तो अनू दसली मेरे कोल बढ़ा कोजे, मुर्सलीन ने उसनू हदायता दितंगा, तुसी तिमोनन नो कुर्सी नाल बांदेओ, जदो मम्मानो तांग करदा सी, ता मम्मा उसनू कुर्सी नाल बांदिंदी सी, ममजेल और लीने जिस कुर रात नू जदो ममजेल ने चूचानू खुड़े चितार नमाग बच्चानू सौझान ली के हा ओ हक्के बक्के उदे सामने खड़े रहे कि रात नू पहिनन वाले चिट्टे गाणू कित्थे हा पाणी जटाब कित्थे है जो ले आके फार्षी दे विचकार रखा जाना सी जिस विच हरेक ने निके निके ठके तुटे तूड़लते ते तूपदे लू से पैर तोने सी ते इस गालो ते मरसले इन ते मरसलेट मू खुलके हासाया जो दो ममजेल सोच जी सी किटिमोन क्रेक मैटेन जा लूप गारो कहाणी सुने बिना सौँ साकर दा सी ते डोली चूटे लेन ते लोरी सुने बिना सौँ जाएगा अंटी रूबी मैं तोनो दास दिया ममजेल ओरली ने अपनी बावर्चन नू केहा इनना चार जवाका नू संबाल लना लो था एक दरजन खेता नू संबाल लना मेरली ज्यादा सोखाई हादी हो गई ममजेल मैंनू कोई अमीद नहीं के तो बच्चा नू सामझ सकेंगे मैंन ता काल लिये पता लाग गया सी जदो उनना नू तो अधंगा चाबियां दी टोकरी नाल खेड़ दे देख्या ता इननू नी पता के चाबियां नाल खेड़ना बच्चा नू सामझ दार बनोंदाई जिमें शीशा देखनाल दांद साक्तो जान देया एही गलना बच्चा दी परवरिश ते सामसंबार लिजाननियां जुरूरी ने यकीननी ममजेल नाता इस विशेश बंदी एनी सूखम गयांदी दावेदार सी ते नाही ओर जानन दी खाहिश मांद सी जनना आंटी रूबी दा कोल सी जिसने अपने जमानने विच पांच बच्चे पाले सान ते शेद दफनाई सान खेर ममजेल खुश सी कि उसने मोकास बाल देयां मामा वाले कोच गोर से खले सान ते मोंदियां चिपचिपियां उंगलियां ने ममजेल ओरली नुँ मजबूर कर दता क्यों अपना स्फैद एपरन कड़े जोसने मुद्धतां तो नहीं पायाजी उसने खुदनुट मोंदे गिल्ले चुमनादा अधी मनोनाप्या जोस दी मोहबबत ते जोशीले सुबादा प्रगटासान उसनों अपनी सलाई कड़ाई वाली टोकरी अलमारी दोतनों अतार नी पई जोसने कदे कदाई ही वार की सी टोकरी नुँ अपने हाथ हेट रख्या क्योंकि तुट्टे बटन टांकन ते उद्रंगा की मीजा से ओन लई पैर पैर ते उसनी जुरूर तरेंदी सी ममजेल कुछ दिना वेचे कार्च सारा दिन गूंजियां किलकारियां चीटकां ते हाथ स्यां दी आद्धी हो गई सी ते ए पैली दूजी रात वेचे नहीं हो गया सी के ओ एडोली दे गरम घोल मटोल जेसमनाल चिमबड के सौन वेचे राहत महसूस करना लगी सी इस निक्चु दे सा उस दियां गल्ला नाल एउन टकरों दे सान जिवें किसे प्रिंदे दे पर हल्की चाल दे रहे हों दूजे हाथ दे मुकंता क ममजेल और ली मुकंबल तौर दे इनना दे सांचे वेचे ताल चुकी सी ते होन उसनों कोई शिकायत नहीं रहेगी इस दूजे हाथ दे अखीर सी के कशाम ओखुरली वाल देख रही सी जिते मुवेशियानों चारा पाया जा रहा सी के उसने वालसन दे निल्ले गड़े नू सरक दा मोड काट दे दे देख्या उडायल एक होर सवारी नाल सिद्धी ते चौकस होके बैठी सी जदो उन नेड़े आये ता उस जवान औरता चमकदा चेरा दास रहा सी के उख खुशी खुशी कारपा रता ही है पर इस अचानक आमदने ममजेल औरली नू एक किसम दी फड़फडाहट पेट तकेल देटा सारे बच्चे नू कठा करना सी टिमोन की दर सी उओ उदर शतने दे हेठा पत्थर ते अपने चाको दी तारतेज कार रहा सी मुर्सलीन ते मर्सलेट ओ दलान देक कोनने वेच कुड़ियां प्टोले सुजासवार रहा सान ते जिछदा का एडोली दा सवाल है ओ ममजेल औरली दी गोद वेच महफूज सी उसने जाने पशाने निले गड़ेणू वेहके खुशी नल चीक मारी जिछ दी मानू वापस लेके आ रहा सी सब जोशते वालवले ठंडे पहगे सी उसाब अपने कार जा चुके सान जदो चले गए तक कार वेच किनना सन्नाटा शा गया ममजेल औरली उन्हान जानदा देखनली गैलरी विच खड़ी होगी सी ओ ज्यादा देर तक गड़े नू ना देख सकी छिप दे सूर्ज दी लाली ते निले ते सुर्मई रंगने मिलके खेता दे पार तक ते सडक ते जामनी रंग दा गुबार जहा फिला देता सी जिसने गड़े नू उसने नजरां तो ओजल कर देता सी गड़े दे पज्यादी खड़ खड़ ते चरचर भी ज्यादा देर तक सुनाई ना दे सकी पर अजे मी उसनू बच्चा निया तिक्खिया ते चैक निया आवाज जान दी हलकी हलकी जही गूज सुनाई दे रही सी वो कर दे अंदर मूडाई बहुत सारा काम उसनू उड़ीग रहा से बच्चे अपने पिछेक उदास्चे अखलारा शाड़ गई सान ओ एकदाम ही चीज्जानू टिकाने सरकार्ण वेचे नहीं लगई ममजेल मेज कोल बैठ गई उसने कमरे वेचेक अलसाई जही चात मारी जिसे देचे शाम दे परच्चाने सरक दे आ रहे सान ते उस दे एकल्ली सूर्थ दे आले द्वाले संगने हम दे जा रहे सान ममजेल ओरली ने अपना सिर अपने मुडी हुई बाउं ते लुड़क जान देता ते रोन लगई एपर उस तरह हलके हलके मठा मठा नहीं रो रही सी जिने आम तो अरते और ता रुष्क दिया हुं दिया वो ता मरदा नी तरह पुबी रो रही सी अजे है लागदा सी के अथ्रुआने उस दी रूनों अंदरो हलून दिता सी उस दा हाथ चाट्रे पुन्टो वाला उस दाते आन नहीं सी